अज़े आफंगा जो चुछ easiest विजख वाले, अज़े पुछ बीए सिक्स स्प्लेंडर में कि अंदर डिजब्रेंडर के अंदर डिशब्रेक होने पर कितना ज्यादा सुकून और आना जामें, क्योंकि नॉर्मल ब्रेक के बात ज्यादा जमीना स्वान का फरक है पर अभी वि ABS की पूरी वीडियो चाहिए, तो मुझे बताना जैसी ये वीडियो होने वाली है, वैसे ही एक और ABS की पूरी वीडियो होगी, अभी फिलाल बात करते हैं इसकी, ये Splendor है, PLUS BS6, ठीक है, इसको पर मैंने काफी वीडियो बनाई है, बड़ा भी बात करता हूं, Splendor PLUS BS6 में, डिस ब्रेक कैसे इंस्तॉल करोगे, कौन-कौन सी बाइक का इसमें आप पार्ट्स इस्तमाल कर सकते हो, जिससे आपकी गाड़ी में लंबे समय तक, डिस ब्रेक एक तम मक्षन की तरह गाम करेगा, मलाई की तरह गाम करोगे, तो अभी फिलाल जो है, इसके अंदर ल का आगे का suspension उसमें यूज करना चाते हो, तो आराम से इजली कर सकते हो, दिक्कत है क्या क्या आपको आएंगी, क्या क्या यह नहीं आएंगी, यह चीज में आपको आगे पूरी वीडियो में डिसकस करूँगा, ज्यादा दिनी ना करते हो, फटा परस इसका आगे का ताम ज अगा यह भी बताऊंगा, डिस ब्रिक कैसे मेंटेन करते हैं यह भी होताऊंगा, तो ज्यादा दिनी ना करते हो, फटा परस इसका खोलते हैं काफी सारे ऐसे लोग होते हैं, मकैनिक होते हैं, जो लोकल पार्ट्स फिट करके डिस ब्रेक को इंस्तॉल करते हैं, उसके बाद होता क्या है, रिजल्ट आता है जीरो, जीरो कैसे आता है, जब हम गाड़ी में डिस ब्रेक फिट करते हैं, और लोकल पार्ट्स पुर्जे फ दिक्कत होती है तो कभी भी लोकल पुर्जे को फिटना कर रहे हैं यह बात याद रखना क्लेमर गाड़ी के आके के सोकर हो गए हमारे और पूरा कम्प्लीट अपर्टी के नटबुल्ट हो गए सारे के सारे टाइट कर दिये हैं और इसका जो सोकर है, फ्रेंट का ऊपर चेक कर रहे हैं, आपके मन में ये डाउट आ रहा होगा, कि भाई हमारी गाड़ी के सोकर होंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, पूरा कम्प्लीट फरसंस पर नाराम से लगा सकते हैं, ये गलेमर का ही पूरा लग रहे हैं, मैं दुबा और आसे लिए ट्राइज जारीगे, ये फस्ट लास, मंखान एक दम, एक दम फस्ट लास, डिस ब्रेक की मेंटेरिंस अगर आप चाते हो, तो उसके लिए आपको डिस पैड कम से कम 8000 किलोमोटर पे चेक करवाने हैं, या फिर उसको प्रॉपर तरीय से क्लीन करवारा है, प्रॉपर को ठीक है, उसके लावा आपको हर सर्विष पर अपनी गाड़ी का ब्रेक ओएल चेक करवाना है, और अगर ब्रेक ओएल काला हो गया तो उससे प्रॉपर तरीके से क्लीन करवा कि उसमें नया ओपना है, तो फटावर से और बाते करते हैं और इस गाड़ी को वो कम्बो है वो कैसे मेरेज की आपने, इसका मीटर कैसे चालू किया, और तीसरा सवाल होगा आपकी गाड़ी के लिए बेकलाइट कैसे चालू करी गडिए, अब बिरक्शू चालू की होगा है इसका जो ब्रेकसू הק mater का सकते हो और इसमें जो ब्रेक्स को चोता हो समय दो क्लिप लगा के आप अपनी ब्रेक लाइट को कंफर्म मतब परफेक्टली कर सकते हो ठीक है उसकी पहला डाउट हमारा के लिएर हो गया अब तीसर डाउट हमारा मेंटर कैसे चालो गया देखो यार यह जो ग्लेमर वाली गाड़ी का है यह है एफ़ाई गाड़ी का सिस्टम जिसमें हमारा पीछे की तरफ सेंसर दे रखा था आपको वह वाला कंप्लीट सेस्पेंसर यूज़ करना है जिसके अंदर आगे की तरफ अगर आप सोच रहे हों कि इसके अंदर आप यह लगाओगे तो आप लगा से सकते हैं बहुत जादा मसकत करने पड़ेगा इसलिए बहुत सिंपल सा स्टैप है आप पुराने वाली ग्लेमर का मॉड़ा लेना और उसकी दिसब्रे का ताम जाबिसमें लगा देना यहां पर जो टायर की जो फिटिंग है वो भी आपके ग्लेमर में लग जाएगी और उसके लाबा इसका जो टायर लगा हुआ है इसमें भी फिट हो जाएगा प्रॉपर तरीके से वैसे मैंने पूरा एलोविल जो है इसके नहीं उठाकर डाला है और डिस ब्रेक पूरी उठाकर डाल सबसे जरूरी चीज होती है देखो डिस ब्रेक लगाने के लिए जो खर्चा देखो एलोविल की बात कीजा तो बहुत महंगा पड़ेगा अगर आप नया लेक्या होगे तो ठीक है डिस प्लेट होती है मैं सारा नहीं का खर्चा देता हूं एक आइडिया बता रहा हूं अब एक तरफ प्रोक्सी मडली 6700 पर ले ले लेता हूं ठीक है क्योंकि इसके अंदर क्लिप भी होती है लग से पूरा मास्टर से लेंटर ले लेता हूं 1400 से 1300 का सबसका आता है और इसके नेटबोल ले लेता हूं टोटल 300 पर की किटोगी पूरी उसके लाबा आपकी लेवर पैसन एकस प्रो कर नहीं लग पाएंगे बहुत दिक्कत होगी आपको ठीक है क्योंकि पैसन एकस प्रोका जो मर्गाट होता है उसमें थोड़ी सी फिटिंग मेंट आउट होती है और थोड़ा सा अजीब सा लगता है गलेमर का मरगा इकन सेम डिटो ऐसा लगता है जैसे कि इसी का गाड़ी का मरगाट है तो दिखने थोड़ा प्यारा भी लगता है पैसन एक्स पोब में बहार से नेट बूल टाइट होते हैं और जी जो हमारी गाड़ी है मैं इसमें स्प्लेंडर प्रो का भी मरगाट लगा सकता हूं जाएगा उसके लाब आप बात करता है काफी सारी पुरानी मार्गेट है जहां पर बहुत सारा आपको पुराना समान मिल जाएगा तो वहां से भी आप अपनी गाडी के आगे के कर दो आपको करता है और आपको करता है अपको तो पीछे तबाओ गरी की अपको लगता पर कि सही नहीं है या फिर आपकी गाड़ी के डिस्पैट सही नहीं है एक बात और कभी कभी क्या होता है हमारी गुमाते हैं तो कहीं से तो फ्री होता और कहीं से जाम होता है तो सिस्टूचन में क्या होता है यह जो प्लेट होती है यह टेड़ी होती है जहां से टेड़ी होगा जहां से सही होगी वहाँ फ्री होगा यह भी यात रखना है एक बात और अगर यह टेड़ी प्लेट हो गई तो यह सीधी नहीं हो सकते किसी भी कीमत पर क्योंकि यह प्यूर स्टील होती है इसमें आप चोट मारोगे यह प्रॉपर तरीके से गरम करके चोट मारोगे तो बेकार हो जाएगी और वैसे चोड़ी होने के मतलब भी नहीं बनता ठीक है बागी अलग अलग लोगों का टैलेंट है अब बात करते हैं इस वीडियो को एंड की तो इस वीडियो से चैस करने के तो मुझे करें मैं सोच रहूं मैं तुमाहत थिंक कर रही है कि इसका पूरा हिंजन उतार के एक पुर्ज को खोल कि आपको इंस्पेक्ट करके बताऊं मेरा मोटर साइकल का कोर्स कुछ दाइम है लौंस हो जाएगा अगर आपको मोटर साइकल का को लेना है आप नीचे कमेंट करके मुझे कमेंट करके जरूर बताएं बागी इस वीडियो का इंड करता हूं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यों सोमाज में टेक क्यार